सबी चात्र और आध्यापकम को मेरा नमस्कार, मेरा नाम एन गुरुवया, मैं जड़ पेट चस्पतर गुण्डवली में हिंदी आध्यापकम सर्वनाम आज हम इस पाट में सर्वनाम की परिबाशा वाक्यों में संज्ञा के स्थान पर सर्वनाम का उपयोग करते हुए लिखना सर्वनामों के मुक्य श्यब्द, उसके रोकपरवर्तित श्यब्दों का परिचय और अनुच्छेदों में सर्वनाम की उपयोगिता के भारे में सीखेंगे शिब्द के आठ बेदों में सर्वनाम एक है हमें मालुम है कि नाम वाले शिब्दों को सन्या कहते है उदाहरन आम मीटा है कमल सुन्दर है रामू अच्छा लड़का है तोता फल काता है जर्ना बहता है इन वाक्यों में आम, कमल, रामू, तोता और जर्ना शिब्द, सन्या शिब्द है इनके स्थान पर सर्वनाम रखकर लिखने से वाक्य इस प्रकार बनते हैं आम मीटा है यह मीटा है कमल सुन्दर है यह सुन्दर है रामू अच्छा लड़का है यह अच्छा लड़का है तोता फल काता है यह फल काता है जर्ना बहता है इन वाक्यों में सन्याओं के बदले सर्वनाम शिब्द यह का प्रयोग किया गया इससे कहने के उद्देश में बदलाव भी नहीं है सर्वनाम की परिबाशा सन्या के बदले में उपयोग करने वाले शिब्दों को सर्वनाम कहते हैं ये शिब्द किसी विक्ती वस्तू स्तान आदी के नाम के स्तान पर इस्तेमाल करते हैं जैसे मैं तुम आप यह वह हम हमारा इसका आदी शिब्द सर्वनाम के शाब्दिक अर्थ सर्व का अर्थ है सब और नाम का अर्थ है सन्या सभी का नाम यह सर्वनाम का अर्थ है इससे हमें मालूम होता है कि सभी सन्याओं के बदले में सर्वनाम का उपयोग करते हैं सर्वनाम के मूल शेब्द मैं, तू, आप, वह, यह, क्या, कौन, कुछ, कोई, जो, सू इने ही मूल सर्वनामों को वाक्यों में प्रयोग करते समय, लिंग, वचन और कारक के प्रभाव से उनके रूप बदलते हैं वह शेब्द से कारक मिलने से उसका रूप इस प्रकार बदलते हैं रामों ने गीत गाया इस वाक्य में सन्या शिब्द रामों है इसके साथ ने कारक आया है सन्या के स्थान पर वह सर्वनाम रखकर वाक्यों फिर से लिखने पर वाक्यों इस प्रकार बनते हैं उसने गीत गाया उसने शिब्द वह और नेके मेल से बनी है इसी प्रकर फवन को खलम दिया उसको कलम दिया अनिल से गलती हुई उससे गलती हुई और परिवर्थित सर्वनामां के बारे में अगले वीडियो में सीखेंगे अनिच्छेद में सर्वनाम की उपयोगिता उदाहरन राजू सबेरे पांच बजे उठता है राजू समय पर पाठशाला जाता है राजू का मन पसंद फल आम है राजू को हिंदी पढ़ना अच्छा लगता है राजू के माता पिता और गुरुजनों की बात मानता है इस अनिच्छेद में राजू का नाम बार बार आया है इसको पढ़ना अटपटा लगता है इस अनिच्छेद में सर्वनाम का प्रयोग करने से अनिच्छेद इस प्रकार होता है राजू सबेरे पांच बजे उठता है वह समय पर पाटशाला जाता है उसका मन फसंद पल आम है उसको हिंदी पढ़ना अच्छा लगता है वह अपने माता पिता और गुर्जनों की बात मानता है इस अनिच्छेद में राजू नाम के स्थान पर सर्वनाम शब्द वह उसका उसको वह और अपने आये है अनिच्छेद के पहले वाक्य में सन्या है दूसरे वाक्य से सन्या के स्थान पर सर्वनाम लिखते है इन से अनुच्छेद को पढ़ने में सहजता और सरलता के अनुबव होते है इन सर्वनामों में वह मूल शब्द है और उसका उसको और अपने सर्वनाम के मूल शब्दों से परिवर्दित शब्द है हम इस पार्ट में सर्वनाम की परिबाशा, वाक्ट्यों में सन्या के स्थान पर सर्वनाम के उपयोग करते हुए लिखना सर्वनामों के मुख्य शब्द, उसके रूप परवर्थित शब्दों के परचे और अनुच्चे दों में सर्वनाम की उपयगता के बारे में सीख लिए है धन्यवाद